सभी को नमस्कार। आज का हमारा प्रश्न है कि Meera कृष्ण की उपासना किस रूप में करते हैं, वह रूप कैसा है? Meera कृष्ण की उपासना पति के रूप में करती है। उसका रूप मन को मोहने वाला है। वे पर्वत को धारण करने वाले हैं। उनके सिर पर मोर पंखी का मुकुट है। इस रूप को अपना मानकर वे सारे संसार से विमुख हो गई हैं, यानी कि सारा संसार उन्हें अपना सा नहीं दिखता है। उन्हें तो सिर्फ कृष्ण ही कृष्ण दिखाई देते हैं और कृष्ण को ही वह अपने पति के रूप में मान चुकी हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोग Meera को बावरी क्यों कहते हैं? दीवानी Meera कृष्ण भक्ति में अपनी सुध-बुध खो चुकी है। उसे संसार की किसी भी परंपरा, रीति रिवाज, मर्यादा अथवा लोक लाज का ध्यान नहीं है, इसलिए लोग उसे बावरी कहते हैं। बावरी यानी जो पागल होते हैं उन्हें बावरा कहा जाता है। संसारी लोग Meera की भक्ति की पराकाष्ठा को पागलपन मानते हैं, बावरापन मानते हैं। Meera राजसी वैभव और सुख को ठुकराकर कृष्ण के भजन गाती हुई घूम रही हैं। ऐसा कार्य तो कोई पागल ही कर सकता है, ऐसा लोगों ने कहा था, तत्कालीन लोगों ने कहा था, क्योंकि उस समय पर इस प्रकार की जो चीज़ें थी, नृत्य आदि राजघराने की महिलाएं नहीं किया करती थी, इसीलिए लोग उन्हें पागल कहते थे। और मीराबाई जो थी कृष्ण की भक्ति में घुंघरू बांध करके पाँव में नाचा करते थे। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विष का प्याला राणा भेजा पीवत Meera हांसी, इसमें क्या व्यंग्य छिपा हुआ है? Meera को मारने के लिए राणा जी ने विष का प्याला भेजा था और इसे Meera ने हंसते हंसते पी लिया था। कृष्ण भक्ति के कारण उनका कुछ भी नहीं हुआ, यानी वो मृत्यु को प्राप्त नहीं हुई। और यह इस तरह से व्यंग्य करता है कि प्रभु भक्ति करने वालों का विरोधी लोग कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। जो लोग प्रभु के ध्यान में मग्न रहते हैं, Meera की तरह होते हैं, उन्हें जो विरोधी लोग हैं, उनका विरोध करने वाले लोग हैं, वो जहर दे कर के भी नहीं मार सकते हैं। इस प्रकार का यहाँ पर व्यंग्य जो है इस पंक्ति में है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Meera जगत को देखकर रोती क्यों है? संसार के सभी लोग संसारी माया जाल में फंस करके ईश्वर यानी कृष्ण से दूर हो गए हैं और उनका सारा जीवन व्यर्थ जा रहा है। इस बात पर Meera जी को तकलीफ होती है, उन्हें दुख होता है और वह रोने लग जाती हैं। इस सारहीन सारहीन यानी जिसका कोई सारांश नहीं है, जिसका कोई और छोर नहीं है, ऐसी जीवन शैली को देख करके मीरा जी को रोना आ जाता है। लोग दुर्लभ मानव जन्म को ईश्वर भक्ति में नहीं लगाते हैं, इसलिए संसार की दुर्दशा पर मीरा को रोना आ रहा है। संसार की जो बुरी दशा है उस पर मीराबाई को रोना आ रहा है।